इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई हैं। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करतें। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. पैन चालीज टैबलेट एक दवा है जो आपके पेट में उत्पादित acid की मात्रा को कम करती है. इसे पेट और आंध के acid से संबंधित रोगों जैसे सीने में जलन, acid reflex, पैप्टिक अलसर डिजीज और बहुत अधिक acid बनने से जुड़ी पेट की कुछ अन्य कंडीशन के इलाज के लिए इस्तिमाल किया जाता है. पैन चालीस टैबलेट को दर्ड निवारक दवाओं के लंबे समय तक इस्तिमाल के कारण होने वाले पेट के अलसर और acidity की रोग थाम करने के लिए भी इस्तिमाल किया जाता है. यह proton pump inhibitor, PPI के नाम से जानी जाने वाली दवाओं की श्रेनी से संबंधित है. इस दवा को हो सके तो सुभा, खाने के एक घंटे पहले लिया जाना चाहिए. डोज आपकी underlying condition और दवा के प्रती आपके response पर निर्भर करेगी. अगर आपके लक्षन जल्दी से ठीक हो जाते ह तब भी आपको निर्धारित अवधी तक इसका सेवन जारी रखना चाहिए. आप समय समय पर काम मातरा में भोजन करके इलाज की कुशलता बढ़ा सकते हैं और जैसे चाय और कॉफी, जैसे कैफीन युक्र ड्रिंक्स और मसालेदार या फैटी खाना खाने से बच सकते हैं. इस दवा के साथ देखे गए सबसे सामाने साइड इफेक्ट में मिचली आना, उल्टी, सिर्दर्द, चक्कर आना, पेट फूलना, गैस बनना, डायरिया, दस्थ और पेट में दर्द शामिल हैं. ये लक्षन आमतोर पर हलके होते हैं, लेकिन अगर वे आपको परेशान करत हैं या नहीं जाते, तो अपने डॉक्टर से परामर्श करें. लंबे समय तक इस दवा के इस्तिमाल से साइड इफेक्ट का जोखिम बढ़ सकता है. उदाहरन के लिए एक वर्ष से अधिक समय तक इस दवा का इस्तिमाल आपके हड़ी के फ्रैक्चर का जोखिम बढ़ा सकत है. विशेश रूप से हाई डोस के साथ. घडियों की क्षती, औस्टियोपरोसिस को रोकने के तरीकों, जैसे केलशियम और विटमिन D सप्लीमेंट लेने के बारे में अपने डॉक्टर से बात करें. इस दवा को लेने से पहले, अगर आपको लिवसंबंधी गंभीर समस्य हैं. HIV के लिए दवाएं ले रहे हैं. और अतीत में इसी तरह की दवाओं से कभी allergic reaction हुए, या हड़ी के नुकसान, osteoporosis, से पीडित है. तो आपको अपने डॉक्टर को बताने की जरूरत है. गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर इस वीडियो को लाइक करें. अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है इस दवा के विशय में, तो आप कमेंट में बता सकते हैं. अगर आपको ऐसे ही और दवाईयों की जानकारी के वीडियोस देखना पसंद है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें. साथ ही पर सेट करें. धन्यवाद.